सभी भक्त श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। तो सावन की प्रदोष के दिन, प्रदोष काल में आपकी कोई भी मनोकामना हो, कैसी भी मनोकामना हो, उसको करना चाहते हो आप पूर्ण, तो बहत्तर वर्षों बाद आए इस सावन में आप उस मनोकामना को पूर्ण कर सकते हैं, चाहे वो आपकी मनोकामना कई समय से रुकी क्यों ना हो। जो भी आपकी विशेष कामना है उसको भी आप पूर्ण कर सकते हो। तो वो पांच स्थान कौन से हैं जहां पर आपको ये दीप प्रज्वलित करने हैं? सबसे पहला है बेलपत्री का वृक्ष, इसके बाद है आंवले का वृक्ष, इसके बाद है आपके घर की तुलसा, और इसके साथ ही एक और जगह जो चौथे नंबर पे जगह है वो है भगवान शंकर का मंदिर, शिव जी का मंदिर, शिव जी के सम्मुख में, और पांचवा और अंतिम स्थान आपके घर का मुख्य द्वार। ये पांच स्थान हैं जहां पर आपको दीप प्रज्वलित करने हैं। लेकिन इन पांच स्थानों में से किसी भी एक स्थान पर, किसी भी एक स्थान पर आपको दीप प्रज्वलित करना है, या तो बेलपत्र या शंकर जी का मंदिर या फिर आंवले का वृक्ष या आपके घर का मुख्य द्वार या आपके घर की माता तुलसा। तो आपको कैसे प्रज्वलित करना है ये दीप और क्या करना है आपको, तो शिव जी के सम्मुख में ही आप ये दीप प्रज्वलित करो। आपकी कामना पूर्ण करने के लिए भगवान शंकर उसको पूर्ण अवश्य ही करेंगे। यदि आप मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हो, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर भी कर दो। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको पांच मिट्टी के दीप ले लेने हैं और इन पांचों दीपों के अंदर आपको लगा लेना, सबसे पहले डाल देना है गाय का घी, घी डाल देना गाय का। अब आपको क्या करना है, ये पांचों दीप शिव जी के सम्मुख में इस प्रकार से रख देने हैं, शिव जी के सम्मुख में रखना और दो बात लेना, जो रुई की बात होती है, कपास की जो बात आती है वो आपको दो लेनी है। सबसे पहले दो बातों को लेना, इन दोनों को अपने हाथ में रखकर एक दूसरे पे एक दूसरे को मसलना। जब आप इन दोनों को अपने हाथ में रखकर रगड़ोगे तो ये दोनों बात एक में जुड़ जाएगी, यानी कि दोनों बात थोड़ी ही देर में एक हो जाएगी, मिल जाएगी। इसी प्रकार आपको अगले दीपक के लिए दो बात लेनी है, उसके बाद अगले दीपक के लिए दो बात, अगले दीपक के लिए दो बात, अगले दीपक के लिए दो बात, इस प्रकार से दस बात लेनी है। उन दस बातों को जोड़कर, दो बातों को जोड़कर एक एक बात बनानी है और पांच दीपकों में लगानी है। तो ये जो पांच दीप आपने शिव जी के सम्मुख में रखे हैं, इसमें गाय का घी डालकर पांचों दीपकों में आपको एक एक बात लगाती जानी है। जो दो बातों को जोड़कर आपने एक बात बनाई है वो सभी बात इस दीपक में लगाइए। और जब आप दीपक में जो बात लगा रहे हैं उनको लगाते समय आपकी मनोकामना अवश्य बोलिए। और ये पांचों दीपकों को आपको एक साथ प्रदोष काल में सत्रह अगस्त को शनिवार की प्रदोष पड़ रही है, उस प्रदोष काल में प्रज्वलित कर देना है। यदि आपने ये पांच दीपक शिव जी के सम्मुख में, शिव जी के मंदिर में प्रज्वलित कर दिए तो आपकी कोई भी कामना क्यों ना हो, वह अवश्य ही पूर्ण होगी। यदि आप शिव जी के मंदिर में नहीं जा सकते तो बेलपत्र के नीचे या आंवले के नीचे या आपके घर पे मुख्य द्वार पर या तुलसी के क्यारे के पास में आप इन दीपक को अवश्य ही प्रज्वलित करें। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर।